वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं हमारे न्यू वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hello students, welcome to my channel Gautam Ki class. तो आज मैं बीए फाइनल ईयर के लिए लेकर आया हूँ 2022 का Question Paper, जो कि आपका sociology 6 social research method का Question Paper है, जो कि आपका कोड यहाँ पर हो जाता है A333। तो जैसे कि इस बार ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर से ही पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 2022 का ये Question Paper का फुल सॉल्यूशन। तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक अनुसंधान का प्रकार नहीं है। तो यहाँ पर इसका प्रकार सजातीयता, यह प्रकार नहीं है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियात्मक अनुसंधान संबंधित है, तो यह एक व्यवहारिक अनुसंधान से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अन्वेषणात्मक शोध प्रारूप का मुख्य कार्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संबंधित प्रकल्पनाओं का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, सामाजिक अनुसंधान से संबंधित नहीं है, तो मानवतावादी दृष्टिकोण सामाजिक अनुसंधान से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, जीवन इतिहास संबंधित है, तो यह द्वितीयक तथ्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवलोकन हेतु निम्न में से कौन सा प्रबल कारक है, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आंख। नेक्स्ट है, सरकारी दस्तावेज स्रोत है, तो यह द्वितीयक आंकड़ों के स्रोत है। नेक्स्ट है, इनमें से उत्तम निदर्शन की विशेषता कौन सी है, तो यहाँ पर निष्पक्षता, तर्क पर आधारित और समग्र प्रतिनिधित्व, ये सभी इसका आंसर हो जाएंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी गुणात्मक पद्धति है, तो यहाँ पर व्यक्तिक अध्ययन इसकी गुणात्मक पद्धति है। नेक्स्ट है, वैज्ञानिक पद्धति की मुख्य विशेषताएं हैं, तो यहाँ पर वस्तुनिष्ठता, निश्चयात्मकता और पूर्व कथनीयता, ये सभी इसकी विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सामाजिक अनुसंधान डैश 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 तथ्यों की खोज है, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नवीन। यह सामाजिक अनुसंधान नवीन तथ्यों की खोज है। नेक्स्ट है, अनुसंधानीय समस्या के स्रोत में सम्मिलित कर सकते हैं, तो यहाँ पर सिद्धांत और भूतकालीन अनुसंधान, अनुसंधानकर्ता का अपना अनुभव और प्रायोगिक पक्ष जिसमें हल की आवश्यकता है, ये सभी सम्मिलित कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपयुक्त सभी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णनात्मक अनुसंधान सहायक है क्योंकि, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। यहाँ पर प्रभावशाली राय के रूप में प्रयुक्त कर सकते हैं, विभिन्न प्रकार की शैक्षणिक समस्याओं की खोज में सहायक है और आसानी और सहजता से प्रयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बिंदु रेखाचित्र का दोष नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी तुलनात्मकता इसका दोष नहीं है। नेक्स्ट है, उपकल्पना कार्य की प्रस्तावित योजना है, यह कथन है, तो यह कथन सत्य है। नेक्स्ट है, संगणना सर्वे क्यों चर्चित नहीं है? तो यह अत्यधिक समय लगता है इसलिए चर्चित नहीं है, बहुत महंगा है और अत्यधिक संख्या में अनुसंधानकर्ता की जरूरत है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मकथा आंकड़े एकत्रित करने का कौन सा स्रोत है? तो यहाँ पर यह द्वितीयक स्रोत है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अनियंत्रित अवलोकन का दोष है? तो यहाँ पर व्यक्तिगत पक्षपात इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विपणन अनुसंधान आंकड़े एकत्र किए जाते हैं तो यह गहन साक्षात्कार द्वारा और अवलोकन द्वारा, नियंत्रित प्रयोग द्वारा, सभी के द्वारा एकत्र किए जाते हैं। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस आधार पर प्राथमिक और द्वितीयक में विभेद किया जा सकता है? तो यहाँ पर संग्रहण, उद्देश्यता और मूलता सभी के आधार पर भेद किया जा सकता है। तो डी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैज्ञानिक पद्धति की मुख्य विशेषताएं हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, वस्तुनिष्ठता और पूर्व कथनीयता और निश्चयात्मकता, ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है, जब तर्क का क्रम सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है तो उसे कहते हैं, तो इसे निगमन पद्धति कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी गुणात्मक पद्धति है? तो यहाँ पर व्यक्तिक अध्ययन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक उत्तम सारणी की विशेषताएं बताइए। तो यहाँ पर इसका आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, आकर्षक, समुचित आकार और तुलना की सुविधा। नेक्स्ट है, बंद प्रश्नावली के विकल्प होते हैं तो ये सीमित होते हैं। नेक्स्ट है, साक्षात्कार के प्रकार हैं तो यहाँ पर संयोजित इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सहगामी तथा अनुगामी पत्र संबंधित है तो यह प्रश्नावली से संबंधित है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी देव निदर्शन चुनने की विधि है? तो यहाँ पर लॉटरी विधि, टिपेट और कार्ड विधि, यहाँ पर सभी राइट आंसर है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस प्रकार के साक्षात्कार में साक्षात्कारकर्ता के पास प्रश्नों की कोई पूर्व निर्धारित सूची नहीं होती है? तो यहाँ पर ए संरचित साक्षात्कार इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्ध सहभागी अवलोकन को किसने मध्य मार्ग कहा है? तो यहाँ पर लिंडमैन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, एक भौतिक इकाई पर किए गए अवलोकन जाने जाते हैं तो ये व्यक्तिक अध्ययन के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन आंकड़ों के संग्रहण की विधि नहीं है? तो यहाँ पर प्रयोग इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, द्वितीयक मौजूदा आंकड़ों में निम्नलिखित सम्मिलित होते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। व्यक्तिगत पत्र, कार्यालय के प्रपत्र और अनुसंधान संबंधी पुरालेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुले प्रश्न मुख्यतः किस प्रकार के आंकड़ों को उपलब्ध कराते हैं? तो यह गुणात्मक आंकड़ों को उपलब्ध कराते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन आंकड़ों के संग्रहण की प्रमुख विधि है? तो यहाँ पर साक्षात्कार, द्वितीयक आंकड़े और प्रश्नावली सभी है, तो डी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन आंकड़ों के संग्रहण की प्रमुख विधि नहीं है? तो यहाँ पर केंद्रित समूह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, व्यवहारात्मक अध्ययन किसके द्वारा संभव है? तो यह साक्षात्कार, अनुसूची और गहन साक्षात्कार सभी के द्वारा संभव है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा अवलोकन का अर्थ कानों और वाणी की अपेक्षा नेत्रों का प्रयोग करना है? तो यह मोजर ने कहा है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अनुसंधान का आधार उद्देश्य है? तो यहाँ पर नवीन ज्ञान और पुराने तथ्यों का पुनः परीक्षण, ये दोनों ही राइट आंसर है, तो सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, सारणीकरण क्या है? तो यह एक वर्गीकरण, वर्गीकृत आंकड़ों की रो और कॉलमों में तंत्रवत व्यवस्था और प्रश्नों के अर्थपूर्ण उत्तरों में वर्गीकृत करने हेतु वर्गीकरण करना, उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सामाजिक अनुसंधान सामाजिक विज्ञानों के विकास में सहायक है, तो यह सत्य है। नेक्स्ट है, क्षेत्र संपादन है, तो एक प्राथमिक संपादन है। नेक्स्ट है, अधिक मात्रा में मात्रात्मक आंकड़ों का संग्रहण संबंधित होता है, तो वर्गों के प्राप्तांक की गणना करना इससे संबंधित होता है। नेक्स्ट है, जब बड़े आंकड़ों के समुच्चय के लिए आवर्ती वितरण का निर्माण किया जाता है तो यह अच्छा होता है कि वर्गीकृत किया जाए, तो यह पाँच से छः वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सामाजिक अनुसंधान का द्वितीय चरण है? तो यहाँ पर साहित्य का अवलोकन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी एक विशेषता सारणी की है? तो यहाँ पर स्पष्टता, आकर्षणता और निश्चित आकार, ये सभी एक विशेषता होती है सारणी की, तो यहाँ पर उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से साक्षात्कार का दोष कौन सा है? तो रिपोर्ट बनाना इसका दोष हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुसंधान रिपोर्ट का मुख्य भाग नहीं है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विधि। नेक्स्ट है, किस भाग में आप अंततोगत्वा परिणाम का मूल्यांकन और उसकी व्याख्या करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विचार विमर्श। नेक्स्ट है, सारणीकरण का आंकड़ों द्वारा मस्तिष्क पर प्रभाव पड़ता है, तो यहाँ पर वास्तविक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से स्वतंत्र अवलोकन किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर अनियंत्रित अवलोकन को स्वतंत्र अवलोकन कहा जाता है। नेक्स्ट है, सहभागी अवलोकन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस विद्वान ने किया? तो लिंडमैन ने इसका प्रयोग सर्वप्रथम किया था।
नेक्स्ट है, अवलोकन विधि द्वारा किन तथ्यों का संकलन किया जाता है? तो यहाँ पर प्राथमिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, the design of social research के लेखक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आर एल एकोक। नेक्स्ट है, ग्यारह बारह तेरह का समांतर माध्य ज्ञात करो, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बारह, इसका समांतर माध्य हो जाएगा यहाँ पर बारह। नेक्स्ट है, बिंदु रेखा चित्रों के प्रकार हैं, तो इसके छह प्रकार हैं, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, समाजशास्त्र में व्यक्तिक अध्ययन पद्धति का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो यहाँ पर option C Spencer right answer है। नेक्स्ट है, बिंदु रेखीय चित्र का प्रकार है, तो इसके प्रकार यहाँ पर दोनों हैं, समय श्रेणी और आवर्ती वितरण वाले बिंदु रेखीय चित्र, ऑप्शन सी दोनों राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वह प्रश्नावली क्या कहलाती है जिसमें प्रश्नों के संभावित उत्तर विकल्प के रूप में पहले से ही दिए जाते हैं? तो यहाँ पर प्रतिबंधित प्रश्नावली इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, कौन सी प्रश्नावली साक्षात्कार पथ प्रदर्शिका के समान ही होती है? संरचित प्रश्नावली राइट आंसर है। नेक्स्ट है, तथ्य संकलन की वह विधि जिसके अंतर्गत शिक्षित उत्तरदाता प्रश्नों के उत्तर स्वयं भरता है कहलाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी प्रश्नावली कहलाता है। नेक्स्ट है, एक अच्छे निदर्शन की एक अच्छे निदर्शन की विशेषता है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। समग्र का प्रतिनिधित्व और पर्याप्त आकार, निष्पक्षता, यहाँ पर सभी सही है, यहाँ पर तो उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर संभावित निदर्शन को अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो इसे देव निदर्शन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, कुछ के आधार पर संपूर्ण का अध्ययन क्या है? तो यहाँ पर निदर्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सामाजिक संबंधों की प्रकृति है, तो इसकी प्रकृति होती है गुणात्मक। नेक्स्ट है, सामाजिक घटनाओं की प्रकृति है, तो इसकी प्रकृति होती है जटिल। नेक्स्ट है, सामाजिक सर्वेक्षण एक कैसी क्रिया है, तो एक खर्चीली क्रिया है। नेक्स्ट है, पूर्वगामी सर्वेक्षण किया जाता है, तो यह मुख्य सर्वेक्षण से पहले किया जाता है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर निदर्शन के प्रकार है, तो यहाँ पर इसके प्रकार दोनों ही है, संभावित और असंभावित निदर्शन। नेक्स्ट है, भौगोलिक क्षेत्र के चुनाव के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए लॉटरी विधि का चयन किया जाता है। नेक्स्ट है, सामाजिक अनुसंधान में अवलोकन पद्धति का प्रचलन है, तो यहाँ पर सर्वाधिक ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वर्तमान समय में साक्षात्कार का माध्यम है, तो यहाँ पर टेलीफोन, इंटरनेट और आमने सामने बैठकर सभी प्रकार से साक्षात्कार किया जा सकता है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन से आंसर है। नेक्स्ट है, बहुलक ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाईस। तो यहाँ पर बाईस क्यों आया? क्योंकि बाईस की सबसे ज़्यादा बार यहाँ पर आवृत्ति हुई है, इसलिए यहाँ पर बाईस इसका बहुलक हो जाएगा। जिस संख्या की आवृत्ति यानी कि पुनरावृत्ति बार बार होती है, सबसे ज़्यादा बार जिस संख्या की पुनरावृत्ति होती है वह उसका बहुलक होता है।
नेक्स्ट है, किस शोध की प्रकृति निदातात्मक होती है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए क्रियात्मक शोध राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सामाजिक अनुसंधान का प्रेरणात्मक कारक क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा नवीन एवं अप्रत्याशित परिस्थितियाँ, अज्ञात के प्रति जिज्ञासा, यहाँ पर दोनों ही इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, प्राथमिक तथ्यों का संकलन नहीं किया जा सकता है, तो इसका संकलन पुस्तकों द्वारा नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है, जनगणना रिपोर्ट है, तो एक द्वितीयक तथ्य है। नेक्स्ट है, सूचना के स्रोत के प्रकार हैं, तो यहाँ पर प्राथमिक द्वितीयक दोनों ही इसके प्रकार हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी एक वैज्ञानिक विधि नहीं है? तो, तो यहाँ पर प्रयत्न एवं भूल इसकी वैज्ञानिक विधि नहीं है। नेक्स्ट है, अनुसंधान परिकल्पना है, तो यह एक ज्ञान प्रस्ताव परिकल्पना है। नेक्स्ट है, शैक्षिक अनुसंधान अद्वितीय है क्योंकि यह एक सामाजिक है और यह मूल्य संबंधित है और यह भविष्य केंद्रित होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शोध प्रबंधन सीमाएं हैं, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए और सी, अनुसंधानकर्ता द्वारा प्रस्तावित और गणितीय टूल की मांग के कारण। तो यहाँ पर ऑप्शन डी यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा सामाजिक अनुसंधान का प्रथम चरण है? तो यहाँ पर ऑप्शन सी समस्या का निर्माण इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कोठारी समिति के प्रतिवेदन को किस रूप में जमा किया गया था? तो यहाँ पर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, शिक्षा एवं राष्ट्रीय विकास। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी विधि साक्षात्कार के समय आंकड़ों के रिकॉर्ड के लिए सबसे अच्छी है? तो यहाँ पर वीडियो टेपिंग इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी सांख्यिकीय तकनीकी गुण नियंत्रण में प्रयोग की जाती है? तो यहाँ पर माध्य, विस्तार और बहुलक तीनों ही इसके राइट आंसर है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अनुसंधान में नीति परिचायक है, तो यह किसी दूसरे के अनुसंधान को उद्यत न करना इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, मापदंड से आशय है, तो इसका आशय आदर्श है। नेक्स्ट है, survey methods in social investigation नामक पुस्तक किसने लिखी? तो यह मोजर द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सर्वे अनुसंधान के प्रकार है? तो यहाँ पर तीनों इसके प्रकार है, प्रतिदर्श, अनुगमन और संगणता। तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, चरों का ऐसा मान जो वितरण में अधिकता में पाया जाता है कहलाता है, तो वह बहुलक कहलाता है। नेक्स्ट है, वास्तव में अनुसंधान रिपोर्ट द्वारा संप्रेषण होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। अनुसंधानित अध्ययन में परिणाम और भावी शोध हेतु प्रेक्षित, ये सभी इसके राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण अनुसंधानकर्ता में पाया जाता है? तो सहनशीलता इसका एक गुण है। नेक्स्ट है, भारतीय समाज के बारे में सामग्री संकलित करने हेतु किस प्रविधि को प्राथमिकता दी जा सकती है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक सर्वेक्षण को। नेक्स्ट है, किस मानवशास्त्री ने सबसे पहले अपने अध्ययन से सहभागी अवलोकन का प्रयोग किया है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी मेलिनोवस्की। नेक्स्ट है, वह तथ्य जो पहले से ही उपलब्ध होते हैं उसे कहते हैं, तो उसे द्वितीयक तथ्य कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सहभागी अवलोकन से संबंधित है? तो यहाँ पर व्हाइट इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा निदानात्मक साक्षात्कार का उदाहरण है? तो यहाँ पर गरीबी, नौकरी, खेल, ये सभी इसके राइट आंसर है, तो ऑप्शन डी सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वरिष्ठहीन उपागम किससे संबंधित है? तो यह वेबर से संबंधित है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा सर्वेक्षण का यंत्र नहीं है? तो यहाँ पर उपकल्पना इसका यंत्र नहीं है। तो ये सभी हंड्रेड क्वेश्चन थे जो कि आपके 2022 के एग्जाम में पूछे गए थे। इस वर्ष भी इनमें से आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले हैं, तो आप सभी क्वेश्चनों की तैयारी कीजिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको मेरी आने वाली न्यू वीडियो नोटिफिकेशन समय पर मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।